दोस्तों Rivot NX 100 ये electric scooter 89,000 में 100 किलोमीटर रेंज देती है। अच्छा लुक है, अच्छी मोटर है, अच्छी स्पीड है। लेकिन दोस्तों रुको रुको रुको, अपडेट्स इसके ऊपर काफी आ चुके हैं एंड rivot motors के नाम पर Fraud भी चल रहा है। तो डिटेल में अपडेट के बारे में इस वीडियो में बात करने वाले हैं। सबसे पहले अगर इंडियन मार्केट में अगर कम प्राइस में कुछ आता है तो उसके पीछे जो है Fraud भी काफी बढ़ जाता है। वैसा ही कुछ सीन देखने को मिला है and Rivot NX 100 electric scooter की रेंज अच्छी होने के कारण और प्राइसिंग अंडर वन लाख रुपए से शुरू होने के कारण काफी कस्टमर इंटरेस्ट दिखा रहे हैं। लेकिन यार इस electric scooter की डिलीवरी कब से चालू होगी, Test ride कब से चालू होगी, इसके ऊपर भी हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो देखो यार सबसे पहले बात करते हैं इसके Fraud केस के बारे में कि यार क्या सीन हुआ है। सो गाइस जैसे कि आप सभी को पता होगा, सिंपल वन electric scooter जब से इंडियन मार्केट में लॉन्च हुई है तो उस टाइम से आप सभी को पता होगा काफी कस्टमर के साथ Fraud हुआ है। वैसा ही कुछ सीन rivot motors के नाम पर भी हो रहा है और ये rivot motors ने ऑफिशियली सोशल मीडिया पर भी डाल दिया है कि यार ये फेक स्कैमर है जो स्कैम कर रहे हैं, जिसे कि rivot motors की आईडी वगैरह इन्होंने दिखाई है, फेक आईडी बनाई है, इनवॉइस वगैरह भी आप देख सकते हो, डिस्काउंट वगैरह दिखा रहे हैं एंड काफी कस्टमर को पैसा लेने की कोशिश कर रहे हैं। तो rivot motors ने तो साफ-साफ कह दिया कि आप इस स्कैमर से जरूर से बचना। अभी फिलहाल के लिए सिर्फ और सिर्फ बुकिंग अमाउंट ही rivot motors ले रही है, अदरवाइज कोई भी पेमेंट वो नहीं ले रही है। तो अगर आपको कोई कॉल आता है या कोई ईमेल वगैरह आता है तो उससे आप बच के रहना। ये बात मेरे को अच्छी लगी। तो ये कुछ सीन यहाँ पर Fraud का चल रहा है। कस्टमर की डिमांड ज्यादा आती है तो स्कैम करने वाले बंदे भी काफी बैठ चुके हैं। सो चलिए यार उसके बाद बात करते हैं यार डिलीवरी कब से जो है Rivot NX 100 electric scooter की चालू होने वाली है और Test ride कब से चालू होगी और कौन से सिटी में सबसे पहले चालू होगी। तो इसके ऊपर काफी कस्टमर ने ये क्वेश्चन पूछा है, इसलिए हमने इस वीडियो को बनाया है। तो rivot motors की तरफ से रिप्लाई हमें देखने को मिला है जो इसकी Test ride चालू होगी नेक्स्ट पाँच छह महीने के अप्रोक्सली चालू करेंगे, मई से लेकर जून तक आप बोल सकते हो। एंड ये बात जो है इवेंट में भी इन्होंने बताई थी कि यार पाँच छह महीने तो लगने ही वाले हैं, क्योंकि स्टार्टअप है, इन्वेस्टर इनके पास नहीं थे, बट धीरे धीरे जो है इन्वेस्टर इनको मिल रहे हैं और बुकिंग अमाउंट भी ज्यादा नहीं है, फोर डबल नाइन मतलब पाँच सौ रुपये ही बुकिंग अमाउंट इन्होंने लिया है। जैसे सिंपल वन ने ज्यादा लिया था उतना अमाउंट तो इन्होंने नहीं लिया है। ये बात मेरे को सबसे अच्छी लगी। और नया स्टार्टअप होने के कारण उनको थोड़ा सा टाइम लगेगा, बट सिंपल वन जैसा ये तो नहीं करने वाली, क्योंकि इंडिया में सबसे पहली ऐसी कंपनी एक ही होगी कि यार उस ब्रांड को वन लाख प्लस कस्टमर के बुकिंग मिले थे, लेकिन उन्होंने अच्छे से मैनेजमेंट नहीं किया, पूरा काम इनका जो है फेल हो गया। सो काफी चांसेस कम है कि यार सिंपल वन जैसा rivot motors करेगी। आपको क्या लगता है rivot motors के बारे में, कमेंट में जाकर जरूर से जरूर बताना है। तो मेरे हिसाब से आपको इस electric scooter के लिए वेट करना ही चाहिए अगर आपको अर्जेंट नहीं है तो। सो गाइज ये थी कुछ आज की rivot motors के बारे में वीडियो। इसके ऊपर काफी हमने वीडियो बनाई जो कि आप चैनल पर जाकर चेकआउट कर सकते हो, और साइड में दो वीडियो आ रही होगी उसको भी आप एक बार जरूर से जरूर चेकआउट करना।